हाय एवरीवन, स्वागत करता हूं मैं आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। बात करेंगे एक Correction और पैनिक सेलिंग है वो किस तरह से आइडेंटिफाई की जा सकती है। तो आज अपन निफ्टी के चार्ट पे मैं आपको समझाऊंगा कि किस प्रकार से अपन ये समझेंगे कि मार्केट है वो Correction ले रहा है या कोई पैनिक सेलिंग कर रहा है, उसको आइडेंटिफाई करके अपन किस प्रकार से यहाँ पे कामकाज कर सकते हैं वो मैं यहाँ पे आपको समझाऊंगा। तो अभी आप देखोगे कि निफ्टी है वो निफ्टी क्या कर रहा है, जब से इलेक्शन की जब ये बड़ी वाली कैंडल बनी थी उसके बाद में क्या कर रहा है, निफ्टी रेगुलर कंटिन्यू में ऊपर की साइड में जा रहा है। सब लोग यहाँ पे वेट कर रहे हैं कि मार्केट इसमें से थोड़ा सा करेक्ट हो, उसके बाद में अगर ऊपर की साइड में जाता है तभी यहाँ पे क्या है एक कॉन्फिडेंस आता है और नए बायर है वो एक्टिव होते हुए नजर आते हैं मार्केट में। तो इसको किस तरह से अपन यहाँ पे आइडेंटिफाई करेंगे कि मार्केट में कोई Correction आ रहा है या एक सेलिंग प्रेशर है वो ज़्यादा है। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक सेलिंग प्रेशर है वो आपको देखने को मिलेगा, मतलब ये कोई Correction नहीं है, यहाँ पे कोई किसी भी न्यूज़ की वजह से या किसी भी तरह से यहाँ पे इंडेक्स क्या किया है नीचे की साइड में आया है, मगर फिर भी मार्केट क्या करता है इस तरह की जो पैनिक सेलिंग होती है उसको बहुत जल्दी डाइजेस्ट करके वापस से अपने आप को 100% रिकवर करने के बाद में एक अपसाइड का मूव है वो एक अच्छा खासा मूव है वो आपको देखने को मिलेगा। तो आप देखोगे कि, कि निफ्टी के अंदर जब चार जुलाई, चार जून को ये कैंडल बनी उसके बाद में आप देखोगे तो मार्केट में एक बहुत ही शानदार रैली है वो आपको देखने को मिली है निफ्टी के अंदर। तो अब बात करेंगे कि अगर मार्केट ने यहाँ से क्या मार्केट ने एक टॉप बना लिया है, तो अगर अपना व्यू है तो किस तरह से इसको अपना यहाँ पे आइडेंटिफाई करेंगे कि निफ्टी का क्या ये टॉप है बन चुका है। तो अपन इसका Correction का यहाँ पे क्या कर रहे हैं, सभी वेट कर रहे हैं, क्योंकि जब तक कोई Correction नहीं आता है, आने के बाद में जब निफ्टी ऊपर जाएगा तभी यहाँ पे कुछ नए इन्वेस्टर हैं या रिटेलर ट्रेडर हैं वो क्या यहाँ पे नई फ्रेश बाइंग है वो यहाँ पे होगी। तो अभी क्या है मार्केट जो करंट सिचुएशन में आपने देखा होगा फ्राइडे के सेशन में कि फ्राइडे के सेशन में निफ्टी है वो वन परसेंट से ज़्यादा का Correction यहाँ पे निफ्टी ने दिया है। तो इसको किस प्रकार से अपने यहाँ पे आइडेंटिफाई करेंगे वो यहाँ पे समझेंगे कि Correction आ रहा है या किसी न्यूज़ की वजह से निफ्टी है वो नीचे की साइड में आ रहा है। तो इसको समझने के लिए पहले अपन यहाँ पे थोड़ा सा बैक साइड में जाते हैं। तो अगर आप बैक साइड में जाके देखोगे कि सेलिंग है, अगर जितनी जल फास्ट सेलिंग होगी तो उससे कई गुना जल्दी मार्केट है वो अपने आप को यहाँ पे रिकवर यहाँ पे करेगा। तो अगर मैं आपको दिखाऊं तो अगर आप देखोगे कि जैसे यहाँ पे ये क्या है कि एक सेलिंग प्रेशर था और उसके बाद में क्या किया है निफ्टी ने एक शानदार रिकवर अपने आप को किया है। इस Correction है, Correction कैसे होता है, Correction क्या होता है, प्राइस एक्शन के साथ में होता है कि ऊपर जाएगा नीचे आएगा, ऊपर जाएगा नीचे आएगा, ऊपर जाएगा नीचे आएगा।
मतलब एक लॉन्ग टाइम तक मार्केट क्या करेगा, एक प्राइस एक्शन के साथ में यहाँ पे आएगा। पेलिंग सेलिंग क्या होती है, पेलिंग सेलिंग ऐसे डायरेक्ट आएगा, फिर थोड़ा सा रिकवर किया, फिर डायरेक्ट आएगा, तो इस तरह से एक पेनिक सेलिंग बनती है। पेलिंग जो पेनिक सेलिंग होती है वो रिकवर भी क्या है, बहुत स्पीड से यहाँ पे रिकवर होगी। तो जो Correction होता है मार्केट में, Correction को किस तरह से आइडेंटिफाई किया जाएगा वो अपन यहाँ पे समझते हैं कि Correction कौन सा, क्लियरली Correction कौन सा है। तो अगर आप यहाँ पे इस चार्ट को देखोगे तो मार्केट में जो हेल्दी Correction है वो यहाँ पे आया। मार्केट ने क्या किया है, मार्केट अपसाइड की तरफ गया, जाने के बाद में मार्केट क्या कर रहा है, देखो स्लो स्टडी में मार्केट क्या कर रहा है, नीचे की साइड में आ रहा है। मार्केट में जब भी अगर आप यहाँ देखोगे, मैं थोड़ा सा चार्ट को अगर जूम करके दिखाऊं आपको, जूम करके दिखाऊं तो जब भी बड़ी कैंडल पैनिक सेलिंग के रूप में बनती है तो मार्केट रिकवर भी क्या है, बहुत इमीडिएटली यहाँ पे करता हुआ नजर आएगा। तो हमेशा जो Correction होगा, जो अभी निफ्टी क्या कर रहा है, टॉप पे है, जो Correction होगा वो क्या होगा, धीरे स्लो स्टडी में यहाँ पे Correction होगा, क्योंकि उसमें रिटेलर और इंस्टीट्यूट वाले या म्यूचुअल फंड वाले हैं वो क्या है, धीरे धीरे यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो अगर आप यहाँ देखोगे कि ये एक हेल्दी Correction था, तो Correction है वो हमेशा क्या है, प्राइस एक्शन के साथ में आता है। दो दिन रेड कैंडल बनेगी छोटी छोटी, फिर एक दिन हल्की सी एक ग्रीन कैंडल बनेगी। इस तरह से क्या है, अपन इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये एक Correction है वो यहाँ पे चालू हो चुका है। अगर निफ्टी, अगर मैं आप करंट लेवल की बात करूँ तो अगर आप यहाँ देखोगे तो ये क्या है, ये एक पैनिक सेलिंग है। पैनिक सेलिंग हुआ, होने के बाद में मार्केट ने क्या किया है, अपने आप को वापस से यहाँ पे रिकवर देखने को मिला है। तो जब भी कोई बड़ी कैंडल अगर इस तरह से फॉर्म होती है, जहाँ जहाँ भी अगर आप देखोगे तो जितनी बड़ी कैंडल यहाँ पे फॉर्म होगी, एक पैनिक सेलिंग आएगी, मार्केट अपने आप को उतना ही जल्दी वहाँ पे रिकवर करेगा। तो इस तरह से क्या है, अपन यहाँ पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि मार्केट में पेलिंग, पैनिक सेलिंग आ रही है या कोई Correction है। तो अभी क्या कर रहे हैं, अभी मार्केट में जो निफ्टी है वो क्या कर रहा है, अभी एकदम टॉप में बैठा है। अभी आप देखोगे तो एक टॉप में बैठा है। और ये जो रैली है वो रैली कब आई है, एक पैनिक सेलिंग के बाद में, जो 4 जून का जो अपना पैनिक सेलिंग था, निफ्टी 12% के लगभग टूटा था जून का, सॉरी जून का, तो उसके बाद में ये क्या है, आपको बाइंग होती हुई नजर आई है। जब भी मार्केट बड़ा फॉल होता है किसी भी न्यूज की वजह से, तो मार्केट में एक हेल्दी Correction के बाद में एक बहुत ही शानदार रैली देखने को मिलती है। अगर निफ्टी को यहाँ पे आना होगा, अगर Correction के लिए अगर निफ्टी को आना होगा तो निफ्टी क्या करेगा, स्लो स्टडी में क्या है, नीचे की साइड में आएगा। अगर आप देखोगे तो स्लो स्टडी में धीरे धीरे करके यहाँ पे आएगा। इस तरह से मार्केट में क्या होता है, ये किसी एक न्यूज की वजह से यहाँ पे सेलिंग प्रेशर है वो यहाँ पे बना है। तो ये जो सेलिंग है वो क्या है, इमीडिएटली फास्ट रिकवरी बहुत जल्दी होती है। तो जब भी मार्केट को Correction लेगा, Correction लेगा तब कैसे लेगा कि दो दिन ऐसा मान लो कि यहाँ से मार्केट गिरता हुआ नीचे की साइड में आया, फिर एक दिन यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनाई, फिर वापस से कंटिन्यू हुआ। इस तरह से धीरे धीरे अगर मार्केट एकदम स्लो स्टडी यहाँ से नीचे की साइड में आता है तो वो Correction में काउंट होता है। अगर निफ्टी जैसे मान लीजिए कि मंडे के सेशन में यहाँ पे एक दिन में इतनी बड़ी कैंडल बना देता है तो वो क्या है, Correction नहीं है, वो एक पैनिक सेलिंग है किसी न्यूज़ की वजह से, तो वो आपको इमीडिएटली है वो एक रिकवर होती हुई यहाँ पे नजर आएगी। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा, क्योंकि ये जनरली क्या होता है कि जब भी मार्केट में कोई एक कैंडल रेड बनती है तो लोग ये सोचने लगते हैं कि मार्केट यहाँ से धराशायी हो जाएगा, अभी बहुत बड़ा सेलिंग प्रेशर है वो मार्केट में देखने को मिलेगा। तो यहाँ देखोगे कि तो ये भी कोई एक न्यूज की वजह से था, मार्केट ने शार्प रिकवर किया और एक अपसाइड की तरफ जर्नी कंप्लीट की। तो अभी भी क्या है, मार्केट है वो अगर स्लो स्टडी में अगर आएगा, जैसे मान लीजिए अभी चल रहा है तो यहाँ से जब स्लो स्टडी में यहाँ पे आएगा मार्केट, धीरे धीरे Correction करता हुआ आएगा, तब यहाँ पे अपन यहाँ पे ये मानेंगे कि मार्केट में एक हेल्दी Correction है वो यहाँ पे हो रहा है। अगर बड़ा कोई कैंडल यहाँ पे फॉर्म होता है तो मार्केट आने वाले टाइम में वापस से अपने आप को साफ रिकवर कर लेगा और एक नया टॉप है वो फिर से निफ्टी के अंदर आपको देखने को मिल सकता है। तो अभी क्या, जैसे अभी जब निफ्टी है वो नीचे की साइड में आ रहा है तो अपनी क्या रणनीति होगी, किस प्रकार से अपन उसको ट्रेड करेंगे, वो अपने जो डेली एनालिसिस के जो वीडियो हैं उनमें अपने यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। तो अभी आपको बस ओनली मैंने ये आपको ओनली आइडेंटिफाई करने के लिए यहाँ पे एक बार चार्ट को दिखाया है कि आप इसको किस तरह से रिएक्ट करें, कि आपको पहले ये पता होना चाहिए कि पैनिक सेलिंग है या कोई मार्केट में Correction है। तो अभी आप ये देखोगे कि अगर छोटी-छोटी कैंडल बनाता हुआ मार्केट एक दिन ग्रीन बनाया, दो दिन रेड बनाया, एकदम धीरे-धीरे अगर आएगा तो वो एक हेल्दी Correction होगा। अगर इस तरह से बड़ी कैंडल बनाते हुए या गैप डाउन खुलते ही एक बड़ी कैंडल फॉर्म होती है, वो क्या होगा, एक न्यूज बेसिस मार्केट होगा, वो मार्केट है वो वापस से शार्प रिकवर अपने आप को यहाँ पे करेगा। तो इस तरह से अपने यहाँ पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप देखोगे तो पीछे का अगर मैं आपको एक बार और चार्ट दिखाऊं, इस चार्ट को तो अपन ने रीड कर लिया, अगर मैं पीछे का कोई भी चार्ट दिखाऊं तो अगर आप देखोगे तो मार्केट में जो डाउनफॉल होता है, तो Correction होता है, अगर आप अपने कोविड वाला अगर कोई सिनेरियो अगर अपन देखें पीछे जाके, तो जो कोविड के अंदर जो आप सेलिंग देखोगे, एक सेकेंड थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ, उससे आपको अच्छा से दिखे। अगर आप इस इसको देखोगे तो ये क्या है, एक पैनिक सेलिंग है, तो किसी न्यूज की वजह से यहाँ पे क्रिएट हुई, उसके बाद में देखोगे तो मार्केट में एक अच्छा खासा मूव है वो यहाँ पे देखने को मिला है। तो Correction है वो कब होगा, तो अगर आप देखोगे तो मार्केट में जो रैली बनी थी उस रैली का जब मार्केट ने यहाँ पे कंसोलिडेशन किया, ये ये एक क्या था मार्केट के लिए एक Correction का टाइम था। अगर आप देखोगे तो ये एक Correction का टाइम था, मार्केट स्लो स्टडी नीचे आया, फिर ऊपर की साइड में गया, फिर स्लो स्टडी के नीचे आया। तो इस तरह से जो Correction होता है वो क्या है, एक हेल्दी Correction है, वो आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि इसमें जितने भी बायर और सेलर हैं वो क्या है, एक्टिवेट होते हैं। तो सेलर मार्केट को नीचे की साइड में पुश करते हैं और बायर हैं वो मार्केट को ऊपर की साइड में ले जाने के लिए पुश करते हैं। तो इस तरह से जब भी कोई Correction होता है, ये एक हेल्दी Correction था। और अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये भी एक निफ्टी के अंदर अगर आप देखोगे तो काफ़ी टाइम तक मार्केट ने करीबन चार पाँच महीने तक अपने आप को यहाँ पे एक Correction दिया। तो इस तरह से जो Correction होगा वो एक हेल्दी Correction होगा। अगर जिस तरह से बड़ी पैनिक सेलिंग आएगी तो मार्केट है वो शार्प अपना आप को रिकवर करता हुआ यहाँ पे नजर आएगा। तो ये जो दो हज़ार बाईस का ये जो ट्रेंड था निफ्टी का, तो ये एक डाउन ट्रेंड में था। तो निफ्टी जब भी डाउन ट्रेंड में होता है तब क्या करता है, आप देखोगे तो बिल्कुल एकदम छोटी-छोटी कैंडल है वो यहाँ पे बनाता हुआ नीचे की साइड में आएगा। और जब भी कोई बड़ी कैंडल यहाँ पे फॉर्म होती है, अगर अपन चार्ट को अच्छे से रीड करेंगे, जब भी कभी भी एक बड़ी कैंडल अगर फॉर्म होती है तो उसके बाद में क्या है, एक शार्प बाइंग है वो आपको देखने को यहाँ पे मिलेगी। देखोगे जब भी आप पीछे का कहीं भी कोई चार्ट, किसी भी स्टॉक का या किसी भी इंडेक्स का कोई चार्ट उठा के देखोगे तो जितनी बड़ी पैनिक सेलिंग होगी, क्योंकि अगर आप देखोगे तो अभी हिंडनबर्ग वाली रिपोर्ट आई थी अडानी एंटरप्राइजेज में, तो उसमें भी आप देखोगे तो शार्प स्टॉक है वो फॉल हुआ था। और उसके बाद में इमीडिएटली जब इसको स्टॉक ने जब रिकवर करना चालू किया तो आज आप देख सकते हो कि अडानी एंटरप्राइजेज का स्टॉक कहाँ पे ट्रेड कर रहा है। तो इसी तरह से अपन क्या है, इसको रीड कर सकते हैं कि मार्केट में पैनिक सेलिंग है या कोई Correction है। तो अगर Correction होगा तो वो स्लो स्टडी होगा, और कोई न्यूज की वजह से होगा तो वो बड़ी कैंडल बनाएगा और बनाने के बाद में शार्प रिकवर आपको उसमें देखने को मिलेगा। तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया है और आप इस वीडियो को एंजॉय कर रहे हो। अभी अगर और लर्निंग आप लेना चाह रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे मार्केट के डेली के एनालिसिस और लर्निंग के वीडियो आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।